नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आज हम अभ्यास करेंगे कुछ पिछले वर्षों की बोर्ड परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों का। ये प्रश्न आपके आने वाले परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण और उपयोगी साबित हो सकते हैं, या इनसे संबंधित कोई भी प्रश्न पेपर में पूछा जा सकता है, तो इनको आपने बहुत अच्छे से सॉल्व करना है। देखिए, पहला जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वह है, रेडॉक्स अभिक्रिया से आप क्या समझते हैं? निम्न अभिक्रिया में अपचयित तथा उपचयित पदार्थ बताइए। अभिक्रिया ये दी गई है, जिंक ऑक्साइड ने अभिक्रिया की कार्बन के साथ में और उत्पाद के रूप में निर्मित कर दिया जिंक और कार्बन मोनोऑक्साइड। ठीक है, तो देखिए, जब हम लोग अपना फर्स्ट चैप्टर कर रहे थे तब हम लोगों ने डिस्कस किया था कि रेडॉक्स अभिक्रियाएं क्या होती हैं। तब हम लोगों ने ये बात की थी कि जिन अभिक्रियाओं में उपचयन एवं अपचयन दोनों ही अभिक्रियाएं एक साथ होती हैं, उन्हें हम बोलते हैं रेडॉक्स अभिक्रियाएं। अर्थात जब किसी अभिक्रिया में एक पदार्थ अपचयित होता है और दूसरा पदार्थ उपचयित होता है तो ऐसी अभिक्रियाओं को रेडॉक्स अभिक्रियाएं बोलते हैं। तो देखिए, उपचयन का क्या मतलब होता है? उपचयन का मतलब होता है ऑक्सीकृत होना पदार्थ का। ऑक्सीकृत होने का क्या मतलब है कि किसी पदार्थ में अभिक्रिया के दौरान या अभिक्रिया के बाद ऑक्सीजन का संयोग हो जाए, है ना, या फिर हाइड्रोजन का क्या हो जाए, वियोग हो जाए, तो ऐसी अभिक्रियाओं को हम लोग बोलते हैं उपचयन अभिक्रिया। किसका वियोग हो रहा है यहाँ पर? हाइड्रोजन का। ठीक है, जबकि अपचयन अभिक्रिया में क्या होगा, या तो हाइड्रोजन का संयोग हो जाए या फिर ऑक्सीजन का वियोग हो जाए, तो ऐसी अभिक्रियाओं को हम बोलते हैं अपचयन अभिक्रिया।
और जिस अभिक्रिया में ये दोनों ही अभिक्रियाएँ हो जाती हैं, उपचयन एवं अपचयन, तो ऐसी अभिक्रिया को बोला जाता है रेडॉक्स अभिक्रिया। इतना समझ गए आप लोग? अब इस वाली अभिक्रिया को देखिए। इस अभिक्रिया में यहाँ पर अभिकारक की तरफ़ जिंक ऑक्साइड था, यानी कि जिंक के साथ में ऑक्सीजन का संयोग था। लेकिन उत्पाद की तरफ़ देखिए, यहाँ पर जिंक अकेला है, जहाँ पर ऑक्सीजन का वियोग हो जाता है। ऐसी अभिक्रिया को क्या बोलते हैं? अपचयन अभिक्रिया बोलते हैं। या फिर जो ये पदार्थ है जिसमें से ऑक्सीजन का वियोग हो गया है, ऐसा पदार्थ क्या कहलाता है? अपचयित पदार्थ कहलाता है। तो दी गई समीकरण जो हमें मिली हुई है, उसमें कौन सा पदार्थ अपचयित है? उसमें जिंक ऑक्साइड अपचयित हो गया है किसमें? जिंक में। ठीक है? वहीं उपचयन के लिए देखिए कौन सा पदार्थ उपचयित हो रहा है। यहाँ पर देखिए कार्बन यहाँ अकेला था और उत्पाद की तरफ़ कार्बन के साथ में ऑक्सीजन का संयोग हो गया है। अर्थात जो कार्बन है वह ऑक्सीकृत या फिर उपचयित हो गया है है ना? तो आप लोगों से इसमें पूछा गया है, उपचयित पदार्थ भी बताइए। तो उपचयित पदार्थ में आप क्या लिख दोगे? कार्बन। कार्बन उपचयित होकर किसमें बदल गया है? कार्बन मोनोऑक्साइड में बदल गया है, ठीक है? तो इसको आप साफ़ साफ़ शब्दों में इस प्रकार से लिख सकते हैं। रिडॉक्स अभिक्रियाएँ किसे कहते हैं? तो आप लिखेंगे, वे अभिक्रियाएँ जिनमें अपचयन एवं उपचयन दोनों अभिक्रियाएँ एक साथ संपन्न होती हैं, इन्हें उपचयन, अपचयन अथवा रिडॉक्स अभिक्रियाएँ कहते हैं। अगर पेपर में उपचयन, अपचयन अभिक्रिया भी पूछा जाए, तभी भी आप लोग सेम टू सेम डेफिनेशन लिख दोगे, क्योंकि उपचयन, अपचयन अभिक्रिया मतलब रिडॉक्स अभिक्रिया ही होता है। और दी गई समीकरण में या इस अभिक्रिया में जो अपचयित पदार्थ है, हम लोगों ने डिस्कस किया क्या है? जिंक ऑक्साइड और उपचयित पदार्थ क्या है? कार्बन। ठीक है? अब देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। तो देखिए, निम्न अभिक्रिया में उपचयित तथा अपचयित पदार्थ की पहचान कीजिए। देखिए, यहाँ पर आपको मैग्नीज ऑक्साइड दिया गया है, जिसकी अभिक्रिया हो रही है हाइड्रोजन क्लोराइड के साथ में, जिसे आप हाइड्रोक्लोरिक अम्ल भी बोलते हैं HCl ठीक है? तो इसने उत्पाद के रूप में निर्मित कर दिया मैग्नीज क्लोराइड प्लस जल प्लस क्लोरीन का अणु, ठीक है? अब आपको बताना है कि इसमें कौन सा पदार्थ उपचयित हो रहा है। उपचयित मतलब ऑक्सीजन का संयोग या फिर हाइड्रोजन का वियोग। और आपको बताना है कि कौन सा पदार्थ अपचयित हो रहा है। अपचयित मतलब हाइड्रोजन का संयोग या फिर ऑक्सीजन का वियोग। तो सबसे पहले आप मैग्नीज ऑक्साइड को देखिए। मैग्नीज ऑक्साइड में मैग्नीज के साथ में ऑक्सीजन है।
यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैग्नीज के साथ में क्लोरीन जुड़ गया है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि अभिकारक की तरफ़ मैग्नीज के साथ में ऑक्सीजन थी, जबकि उत्पाद की तरफ़ मैग्नीज के साथ में ऑक्सीजन का क्या हो गया है? वियोग हो गया है। जिस अभिक्रिया में ऑक्सीजन का वियोग हो जाता है, ऐसी अभिक्रिया को क्या बोलते हैं? अपचयन अभिक्रिया बोलते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर जो ये मैग्नीज ऑक्साइड है, ये हो जा रहा है अपचयित, यानी कि मैग्नीज ऑक्साइड इस अभिक्रिया में कहलाएगा अपचयित पदार्थ। वहीं आप देखिए, यहाँ पर क्लोरीन आपको अकेला नज़र आ रहा है है ना? जबकि यहाँ पर क्लोरीन के साथ में हाइड्रोजन है। जिस अभिक्रिया में हाइड्रोजन का वियोग हो जाए, ऐसी अभिक्रिया को क्या बोला जाता है? ऐसी अभिक्रिया को बोला जाता है उपचयन अभिक्रिया। उपचयन में क्या क्या होता है? या तो ऑक्सीजन का संयोग हो जाए या फिर हाइड्रोजन का वियोग हो जाए। तो यहाँ पर क्या हो गया? हाइड्रोजन का वियोग हो गया। इसलिए जो ये हाइड्रोजन क्लोराइड है, ये पदार्थ उपचयित पदार्थ बन गया। इसको आप लोग अपनी कॉपी में ऐसे नोट कर लीजिए। आप लिखेंगे उपचयित पदार्थ तो हाइड्रोजन क्लोराइड उपचयित हो गया है क्लोरीन में, ठीक है? और मैग्नीज ऑक्साइड अपचयित हो गया है मैग्नीज क्लोराइड में। इतना समझ गए आप लोग? अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ़। अगला प्रश्न है, विस्थापन अभिक्रिया का एक उदाहरण दीजिए। पेपर में अगर ये प्रश्न पूछा जाएगा तो आप केवल एक उदाहरण देकर आएँगे। लेकिन हम लोग विस्थापन अभिक्रिया का एक बार रिवीजन भी कर लेते हैं, क्योंकि विस्थापन अभिक्रिया के बारे में भी पेपर में पूछा जा सकता है। तो देखिए, हम लोगों ने चैप्टर पढ़ते हुए एक क्रियाकलाप किया था विस्थापन अभिक्रिया को समझने के लिए, जिसमें हमने एक बीकर में लिया था कॉपर सल्फेट का विलयन CuSO4 ठीक है? इसमें हम लोगों ने डाल दी थी एक लोहे की कील, है ना? लोहे की कील शुरू में तो कुछ इस प्रकार की स्लेटी स्लेटी से कलर की थी, या यहाँ पर जो मैंने व्हाइट व्हाइट सी बना दी है, ठीक है? लाइट कलर की थी मतलब की। कुछ समय के बाद जब आपने 15 से 20 मिनट तक इस लोहे की कील को इस विलयन में डालकर रखा तो आपको क्या मिला? आपको इस जो लोहे की कील है ना, उसका रंग कुछ डार्क भूरा सा मिल गया, ठीक है? और साथ ही साथ जो ये विलयन था, कॉपर सल्फेट का विलयन था ना, ये क्या हो गया? ये बहुत ज़्यादा हल्के से रंग में बदल गया, है ना? तो ये क्यों हुआ था? विस्थापन अभिक्रिया का ये उदाहरण क्यों था? ये क्रियाकलाप हम लोगों ने विस्थापन अभिक्रिया के लिए क्यों किया था? क्योंकि इसमें हमने क्या देखा कि जो लोहा था, यानी Fe आयरन, ठीक है, उसने कॉपर को अपने ही विलयन में से विस्थापित कर दिया था, है ना? तो इसके लिए आप समीकरण क्या लिख देंगे? देखिए, आप लिखेंगे लोहा यानी कि आयरन आयरन ने क्रिया की कॉपर सल्फेट के साथ में। देखा था ना कि लोहे की कील को कॉपर सल्फेट के विलयन में डाल दिया था, है ना? तो जब आयरन ने कॉपर सल्फेट के साथ में क्रिया की तो इस आयरन ने इस कॉपर को अपने ही विलयन में से विस्थापित कर दिया और आपकी विस्थापन अभिक्रिया बन गई। ठीक है? जब पेपर में लिखेंगे तो यहाँ पर हमें इनके नाम भी लिख देने हैं, ठीक है? एफ़ ई किसका प्रतीक होता है? आयरन का, ठीक है? सी यू एस ओ फोर यानी कि क्या होता है? कॉपर सल्फेट, ठीक है? हमको उत्पाद के रूप में क्या निर्मित होता हुआ मिल गया? हमें मिल गया आयरन सल्फेट, है ना? और इसने क्या कर दिया? कॉपर को उसके विलयन से विस्थापित कर दिया। किसने? आयरन ने, ठीक है? तो कॉपर का नाम तो आप लोगों को मालूम ही है। इन सब के नीचे इनके नाम भी आप लोग लिखकर आ जाना। हो सकता है आपको ये अभिक्रिया पेपर में याद ना आए, तो अगर आपको एक दूसरी अभिक्रिया में लिखवाऊं तो आप ये भी लिख सकते हो। आप लिख सकते हो जिंक। जब जिंक क्रिया करता है कॉपर सल्फेट के विलयन के साथ में, तो भी ये कॉपर को उसके ही विलयन से विस्थापित कर देता है और बना देता है जिंक सल्फेट, और कॉपर अपने ही विलयन से क्या हो गया? विस्थापित हो गया। ठीक है, तो आप लोग समझे इतना कि क्या हो रहा है। यहाँ पर क्या कर रहा है, जो अधिक अभिक्रियाशील तत्व है अर्थात आयरन या फिर जिंक, ये दोनों ही कॉपर से ज्यादा अभिक्रियाशील तत्व हैं और इसीलिए ये कॉपर को उसके विलयन से विस्थापित कर दे रहे हैं और आपकी बन जा रही है विस्थापन अभिक्रिया। इसमें भी आप नाम लिख देना, ये हो गया जिंक, ये कॉपर सल्फेट तो सेम टू सेम आप ऐसे ही लिख देना, ठीक है। ये बन गया आपका जिंक सल्फेट, ठीक है, और आपको विस्थापित हुआ हुआ क्या मिल गया? कॉपर मिल गया। समझ गए आप लोग विस्थापन अभिक्रिया क्या होती है? अगला प्रश्न सॉल्व करते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, संयोजन एवं वियोजन अभिक्रियाओं में अंतर बताइए। हमने चैप्टर पढ़ते हुए देखा था कि संयोजन अभिक्रिया में क्या होता है। ऐसी अभिक्रियाएँ जिनमें दो या दो से अधिक पदार्थ मिलकर उत्पाद के रूप में एकल पदार्थ का निर्माण करते हैं, ऐसी अभिक्रियाओं को हम लोग क्या बोलते हैं? संयोजन अभिक्रिया बोलते हैं। वहीं हम लोगों ने वियोजन अभिक्रिया में क्या देखा था? देखिए, संयोजन मतलब संयोग हो रहा है, वियोजन मतलब वियोजित हो रही है कुछ चीजें, है ना। तो जिस अभिक्रिया में एकल पदार्थ दो या दो से अधिक पदार्थों में टूट जाता है है ना? तो ऐसी अभिक्रियाओं को हम लोग क्या बोलते हैं? वियोजन अभिक्रिया बोलते हैं। इतना समझ गए? अब कॉपी में इसको कैसे नोट करेंगे? देखिए, पेपर में आप कुछ इसी प्रकार से अंतर लिख सकते हैं। एक साइड आप संयोजन अभिक्रिया लिख लोगे, एक साइड वियोजन अभिक्रिया। संयोजन अभिक्रिया को परिभाषित करते हुए आप लिखोगे, ऐसी अभिक्रियाएँ जिसमें दो या दो से अधिक पदार्थ संयोग करके एकल पदार्थ का निर्माण करते हैं, उन्हें संयोजन अभिक्रियाएँ बोला जाता है। वहीं वियोजन अभिक्रिया में आप क्या लिख दोगे? जिस अभिक्रिया में एकल अभिकर्मक टूटकर दो या दो से अधिक पदार्थ निर्मित करता है, ऐसी अभिक्रियाओं को वियोजन अभिक्रिया बोला जाता है। बस इसको ऐसे ही नहीं छोड़ देना है, इसके साथ में हम लोग उदाहरण भी लिखेंगे। पेपर में अगर हम उदाहरण देंगे तो ये बहुत अच्छा होगा हमारे लिए, है ना? और पढ़ तो हमने रखा ही है। तो चलिए इसका उदाहरण क्या लिखेंगे आप? संयोजन अभिक्रिया में आप लोग उदाहरण दे सकते हो कोयले के दहन का। कोयले में बहुत ज़्यादा मात्रा में क्या पाया जाता है? कार्बन, है ना? और उसका दहन हो रहा है, अर्थात कार्बन की क्रिया हो रही है ऑक्सीजन के साथ में, ठीक है? तो दो पदार्थ हो गए अभिकारक की तरफ़। इन्होंने मिलकर बना दी कार्बन डाइऑक्साइड गैस, यानी कि CO2 ठीक है? तो दो या दो से अधिक पदार्थों ने मिलकर एकल पदार्थ का निर्माण कर दिया और ये हो गई हमारी संयोजन अभिक्रिया। वियोजन अभिक्रिया में आप क्या उदाहरण दे सकते हो? आप उदाहरण दे सकते हो जब चूना पत्थर यानी कि कैल्शियम कार्बोनेट को ऊष्मा दी जाती है या फिर गर्म किया जाता है, ठीक है? तो ये टूट जाता है कैल्शियम ऑक्साइड में, अर्थात बिना बुझा हुआ चूना, जानते हैं हम लोग, है ना? तो ये टूट गया कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड में, ठीक है? तो इस प्रकार से जो एकल पदार्थ था, यानी कि चूना पत्थर, वह टूट गया बिना बुझे हुए चूने और कार्बन डाइऑक्साइड, यानी कि दो पदार्थों में एकल अभिकर्मक टूटकर दो या दो से अधिक पदार्थ निर्मित करता है। यही होती है वियोजन अभिक्रिया, ठीक है? इनके नीचे आप इनके नाम भी लिख लीजिए। तो ये क्या है? कैल्शियम कार्बोनेट, चूना पत्थर, ठीक है? और कैल्शियम ऑक्साइड क्या होता है? बिना बुझा हुआ चूना। तो इसमें आप लिख दोगे बिना बुझा हुआ चूना, ठीक है? और CO2 आपको मालूम ही है क्या होती है? कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है? यहाँ पर भी इनके नाम लिख देना। देखिए C किसका प्रतीक है? कार्बन का।
O2 यानी कि ऑक्सीजन, और इसने बना दिया कार्बन डाइऑक्साइड गैस। ठीक है, तो इतने प्रश्न आप लोगों ने अच्छे से सॉल्व कर लिए। इन प्रश्नों के लिए आप क्या करिए, एक पतली सी डायरी या कॉपी बना लीजिए जिसमें आप सारे जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं उनका अभ्यास करोगे, ताकि पेपर के पहले आप लोग अच्छे से रिवाइज कर सको। ठीक है, फिर हम लोग अगले लेक्चर में कुछ अन्य प्रश्नों पर विचार करेंगे। तब तक आप इनका अच्छे से रिवीजन कर लीजिए।